करनाल के भोला खालसा गांव में एक दर्दनाक हादसा हो जाता है। एक 12 साल के बच्चे का जन्मदिन मनाया जा रहा था, चारों तरफ खुशियां थी, लेकिन उसी दौरान वहां पर एक सिलेंडर ब्लास्ट हो जाता है जिसमें 20 से 22 लोग घायल हो जाते हैं, जिन्हें अस्पतालों में भर्ती करवाया गया है। 20 से 22 लोगों को अलग-अलग अस्पतालों में भर्ती करवाया गया है। ये पूरा जो हादसा है वो करनाल के भोला खालसा गांव में हुआ है, जो निगदू थाना क्षेत्र में पड़ता है। और करनाल के बालाजी हॉस्पिटल, जो एक निजी हॉस्पिटल है, यहां पर 3 से 4 लोग इलाज के लिए आए हैं। कुछ लोगों को निगदू में एडमिट करवाया गया है, कुछ लोगों को कुरुक्षेत्र में एडमिट करवाया गया है, क्योंकि जब ये हादसा हुआ वहां पर तमाम लोग जो गांव के थे वो पहुंचे हुए थे और उसी दौरान सिलेंडर ब्लास्ट हो जाता है, क्योंकि बच्चे का जन्मदिन था, चारों तरफ खुशियां थी और जैसे ही इस बात की सूचना मिलती है कि सिलेंडर ब्लास्ट हो गया है तो वहां पर अफरा तफरी का माहौल बन जाता है। कुछ लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं, जिन्हें कुरुक्षेत्र, निगदू और करनाल के अस्पतालों में भर्ती करवाया गया है, क्योंकि वहां पर अलग-अलग स्टॉल लगी हुई थी और उसी में से एक स्टॉल का सिलेंडर ब्लास्ट हो जाता है। एक 4 साल का बच्चा बताया जा रहा है जो गंभीर रूप से घायल हुआ है, कुछ हलवाई बताए जा रहे हैं जो गंभीर रूप से घायल हुए हैं और फिलहाल उनका इलाज चल रहा है। पिछले दिनों पानीपत में भी एक मामला सामने आया था, जहां पर एक परिवार के घर के अंदर जो सिलेंडर लीक हो गया था और उसके बाद वहां पर आग लग गई थी और कई लोगों की जान चली गई थी। फिलहाल घायलों का इलाज चल रहा है और परिवार के लोग इंतजार कर रहे हैं कि कब ये खबर आएगी कि वो लोग पूरी तरह से सुरक्षित हैं। Khabrain Abhi Tak के लिए करनाल से हिमांशु नारंग।